जय हिंद, welcome to Vijaypath Education Palampur. एक बार आप सभी का H R T C online batch में हार्दिक स्वागत है। आज एक बार फिर से हम आपके साथ ऑनलाइन क्लास में जुड़ चुके हैं। इस क्लास में हम मोटर वाहन से रिलेटेड सड़क सुरक्षा संकेत जानकारी और ड्राइविंग से रिलेटेड जितने भी सुझाव या फिर नियम रहेंगे उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। सो क्लास आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारा H R T C का ऑनलाइन पेड बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप W W dot Vijaypath education dot com के ऊपर या फिर प्ले स्टोर से Vijaypath government exam preparation app download कर सकते हैं, जिसमें से हमने सिर्फ दो सौ रुपये में H R T C conductor का ऑनलाइन बैच रखा है, जिसमें आपको लाइव प्लस रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिलेंगी। साथ में H R T C conductor exam के ऑनलाइन नोट्स भी आपको वहां पर प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो बिल्कुल नॉमिनल सा प्राइस हमने रखा है ताकि हर बच्चे जो हैं उस बैच को ज्वाइन कर सकें। सो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास दिया गया है। ये जो चिन्ह है ये किस चीज़ का संकेत करता है, तो पिछली क्लासेस में भी हमने ये डिस्कस कर लिया था। तो ये देखिए गाड़ी है और गाड़ी के आगे जो है वो ऐसे सांप जैसे जो है वो कुछ ऐसी सड़क जो है वो बनाई गई है, टेढ़ी मेढ़ी सड़क बनाई गई है। इसका मतलब है यहाँ पर जो सड़क है वो कैसी है, फिसलन वाली सड़क है, इसलिए ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बताया गया फोग लैंप का उपयोग किया जाता है। तो फोग लैंप जो है वो गाड़ियों में उपयोग किया जाता है और mainly H R T C conductor का जो हमारा ऑनलाइन बैच है उसमें आपको इस तरीके के सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करवाए जा रहे हैं ताकि आपका एग्जाम जो है वो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपसे क्रैक हो जाए। और इस बार पी एस सी जो है वो आपका एग्जाम कंडक्ट कराएगा, H P P S C, तो पेपर का लेवल जो है वो थोड़ा सा अप रहने वाला है। तो देखिए क्वेश्चन में बताया गया कि फोग लैंप का उपयोग हम कब करते हैं, जब धुंध होती है, रात के समय सामने वाला वाहन फोग लैंप का उपयोग ना कर रहा हो तो हम करेंगे, या फिर दिन में। तो देखिए फोग लैंप का भी आपको पता होना चाहिए। पहले की गाड़ियों में तो एक्स्ट्रा जो है वो लैंप का एक स्पेस दिया जाता था, लेकिन अगर आजकल नई गाड़ियों की बात करें तो जो मेन लैंप होता है उसी के नीचे जो है वो बल्ब एडजस्ट किया जाता है कंपनीज़ के द्वारा, उसी को फोग लैंप कहा जाता है। तो इसका जो यूज़ किया जाता है वो मोस्टली हम जब धुंध होती है तब हम इसका यूज़ करते हैं। रात के दौरान भी हम इसका यूज़ करते हैं, जैसे कि पाँच बजे अंधेरा शुरू हो गया होने तो हम फोग लैंप का यूज़ करेंगे। जैसे जैसे रात बढ़ती जाएगी हम मेन लैंप की ओर जो है वो आ जाते हैं, लेकिन मेनली इसका यूज़ किया जाता है जब धुंध होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाड़ी चलाते समय यदि आपको थकान महसूस होती है तो हमें क्या करना चाहिए? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गति को थोड़ा और बढ़ाना चाहिए? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, स्पीड तो आपको बिल्कुल नहीं बढ़ानी है। गति को थोड़ा कम करना चाहिए, हाँ ये हम कर सकते हैं।
एक कम व्यस्त मार्ग खोजना चाहिए, यानी कि एक कम व्यस्त यानी कि जहाँ पर भीड़ भाड़ ना हो, ठीक है, ज़्यादा व्यवस्थित ना हो, यानी कि वहाँ पे ज़्यादा लोग ना हो, तो वो हमें मार्ग खोजना चाहिए। नहीं, ये भी नहीं हो सकता। आराम करने के लिए सुरक्षित जगह पर हमें रुकना चाहिए। तो देखिए ऑप्शन बी और डी जो है वो लगभग इसके मैचिंग है, लेकिन हम प्रेफर किसको करेंगे, सिर्फ ऑप्शन डी को करेंगे, क्योंकि थकान महसूस होने लगी है तो हम क्या करेंगे, गाड़ी को सुरक्षित जगह पर जो है वो रोक देंगे और हम अपनी जो थकान है उसको वहाँ पे रेस्ट करके या फिर चाय पी के जो एक फ्रेश है फ्रेशनेस जो है वो हम वहाँ पे जो है वो ले सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, हॉर्न के प्रकार की अनुमति कब होती है? Multi towed horn, air horn, electric horn या फिर डी जे हॉर्न। तो हॉर्न के प्रकार की अनुमति कौन सी गाड़ियों में जो है वो हॉर्न लगाया जाता है? तो इलेक्ट्रिक हॉर्न जो है वो गाड़ियों में नॉर्मली जो है वो लगाया जाता है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने सिंबल वाली क्लास में डिस्कस किया था। नीचे देखिए एक टायर का चित्र यहाँ पे दिया गया है। ये जो चित्र है ये एक ट्रक के टायरों का चित्र है और ऊपर लिखा गया है फोर टी। फोर टी का मतलब होता है फोर टन, यानी कि जो ट्रक है वो क्या कर सकता है, चार टन तक भार जो है वो उठा सकता है। सो ऑप्शन डी एक्सल भार सीमा जो है वो इसका राइट ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट देखिए ये चिन्ह आपको क्या दर्शाता है? तो पहले जो है रास्ता वो काफ़ी खुला है, उसके बाद रास्ता जो है वो क्या हो गया, कंजस्टेड हो गया। ठीक है, यानी कि पहले रास्ता काफ़ी खुला है, आगे जाके रास्ता क्या हो गया, कंजस्टेड हो गया। ठीक है, तो इसका जो है ऑप्शन कौन सा रहेगा, पुल के बारे में नहीं बता रहा, ये सिर्फ सड़क के बारे में बता रहा है। सो ऑप्शन बी आगे संकीर्ण सड़क है, यानी कि आगे जो रास्ता है वो बिल्कुल कंजस्टेड है, तो थोड़ा ध्यान से आपको चलना। Option B is the right answer. Next one, किन परिस्थितियों में ओवरटेकिंग करना मना है? आप कौन सी परिस्थितियों में ओवरटेकिंग नहीं करेंगे, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। जब अन्य वाहन के ट्रैफिक की असावधानी हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन, वाहन की स्पीड धीरे हो जाए तब आप कर सकते हैं, रात्रि के दौरान, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, जब अन्य वाहन के ट्रैफिक की असावधानी हो, यानी कि काफ़ी ज़्यादा वाहन जो हैं वो वहाँ पे चले हैं तो उस केस में, या फिर अन्य वाहन जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा उस रोड के ऊपर ट्रैफिक है, तो हमें ओवरटेकिंग जो है वो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि हमें ओवरटेकिंग मना करने का क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, <clears throat> सार्वजनिक स्थान पर वाहन को छोड़कर अन्य लोगों या यात्रियों को असुविधा होती है तो उसके लिए आ, क्या चीज़ करनी चाहिए? आ, केवल ये दंड को दर्शाता है, ड्राइविंग लाइसेंस रद्द करने के लिए उत्तरदायी या फिर उसको निलंबित किया जाना चाहिए, वाहन का पंजीकरण रद्द किया जा सकता है, या फिर कुछ भी नहीं होता है। तो इसका जो ऑप्शन है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जब सार्वजनिक स्थान पर हम वाहन वाहन को छोड़कर, ठीक है, ऐसे ही चले जाते हैं तो उसके लिए जो है वो ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो रद्द जो है वो हो सकता है, उसको निलंबित कर दिया जा सकता है। नेक्स्ट देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस क्लास का, और ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे गलती करते हैं। ये प्लस का चित्र दिया गया है, किसका चित्र है और अस्पताल, ज़्यादातर बच्चे अस्पताल को ही टिक करेंगे, लेकिन अस्पताल इसका राइट आंसर नहीं है। अस्पताल के सिंबल में प्लस का और एक बेड का चित्र, दोनों का चित्र होना चाहिए, उसे हम अस्पताल कहते हैं। ये जो है ऑप्शन बी यानी कि प्राथमिक चिकित्सा का जो है ये सिंबल माना जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। अगर यहाँ पे इस प्लस के सिंबल के साथ साथ एक बेड का चित्र भी अगर दिया होता तो वो चित्र किसका होना था, वो सिंबल किसका होना था, अस्पताल का होना था। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो है आपके पास ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप सामने से एक वाहन के आगे कैसे निकल सकते हैं? तो यानी कि अगर आपको ओवरटेकिंग करना है सामने से, ठीक है, आप सामने से एक वाहन के आगे कैसे निकल सकते हैं। सॉरी सॉरी ओवरटेकिंग की बात नहीं है, बाईं ओर से बोला गया है, दाईं ओर से, बाएं तरफ से अगर रास्ता चौड़ा हो तो आगे नहीं जाएंगे। तो ऑप्शन डी तो इसका आएगा नहीं, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो है उस वाहन के दाईं तरफ से। आप देखिए अगर आप पीछे से आ रहे हैं, हाँ, आप सामने से एक वाहन के आगे कैसे निकल सकते हैं, बिल्कुल सही बात यहाँ पे बताइए, option B is the right answer. हमें हमेशा लेफ्ट तरफ से जो है वो चलना चाहिए, लेकिन अगर आपको ओवरटेक करना है, उस वाहन से आगे निकलना है, तो उस वाहन के दाईं ओर से आप क्या करेंगे, आगे निकलेंगे, ना कि बाईं ओर से। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्राइविंग की तीन ये मेन चीज़ें हैं, तो आपको बताना है कौन सा क्रम सही है। पिछली क्लासेस में भी डिस्कस किया है, रिपीट हुआ है क्वेश्चन। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, देखना है, फिर सोचना है, फिर करना है, यानी कि see think and do. Option number C is the right answer. पहले हमें देखना है, जैसे कि अगर ओवरटेकिंग करेंगे तो पहले हम देखेंगे कि क्या आगे रास्ता है या नहीं है, या जो गाड़ी है वो स्पीड से जा रही है, कम जा रही है। फिर हम सोचेंगे क्या हम ओवरटेक करें या ना करें, फिर हम उसको एक्शन में लेंगे कि हमें वो करनी है या फिर नहीं करनी। So option C is the right answer. Next question है, उतरते समय हमें क्या करना चाहिए। तो उतरते समय की बात की गई है कि जब आप बस में बैठे हैं, ब्रेक पहले क्लच बाद में। मतलब अगर हमें गाड़ी को रोकना है, हमें उतरना है गाड़ी से, तो ब्रेक पहले दबानी है, क्लच बाद में दबाना है, क्लच पहले दबानी है, ब्रेक बाद में दबाना है, एक साथ क्लच और ब्रेक दबानी है या फिर सिर्फ क्लच को ही दबाना है। तो अगर आप ड्राइविंग करते हैं तो ये तो आपको पता ही होना चाहिए क्या राइट आंसर रहेगा। पहले ब्रेक और बाद में जो है वो क्लच को दबाया जाता है। पहले हल्की सी ब्रेक दबाई जाती है, ठीक है। अब उसके बाद आपको पूरी की पूरी ब्रेक जो है वो एकदम से नहीं लगानी, क्योंकि गाड़ी जंप लेके बंद हो जाती है। फिर आप क्लच दबाइएगा और लास्ट में थोड़ी सी ब्रेक आप और उसको प्रेस कीजिए, आपकी गाड़ी रुक जाएगी, आप आराम से उतर सकते हैं। तो option A is the right answer. Next one, आप एक परिवहन वाहन को कैसे पहचान सकते हैं? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप एक परिवहन वाहन को, परिवहन का मतलब होता है जो सवारी को ढो जो सवारी को ढो सकते हैं, यानी कि जहां से सवारी आप ले जा सकते हैं, जैसे कि टूरिस्ट व्हीकल होते हैं, ठीक है। परिवहन यानी कि जहां जहां से हम ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। दो तरीके के वाहन होते हैं, एक जो है वो हमारे अपने पर्सनल यूज़ के लिए होते हैं और दूसरे जो होते हैं वो एज ए टैक्सी की फॉर्म में हम यूज़ करते हैं परिवहन के लिए, ठीक है। तो वाहन के रंग से उसकी पहचान कैसी होती है? उसके रंग से, टायर के आकार से, ड्राइवर के मुंह से नहीं, ऑप्शन सी तो आपका कोई मैच ही नहीं करता है। वाहन की नंबर प्लेट को देख के, हाँ, तो इसका जो राइट आंसर है वो है वाहन की नंबर प्लेट को देख के। अगर आपके पास खुद की अपनी गाड़ी है तो आपने देखा होगा उसकी जो नंबर प्लेट है वो कैसी है, वो है आपकी वाइट रंग की। लेकिन अगर आप टैक्सी में जाते हैं तो उसकी जो नंबर प्लेट है वो कैसी है, येलो कलर की। तो जो येलो कलर के वाहन हैं, येलो कलर की जिनकी रंग जो नंबर प्लेट है तो वो जो है वो परिवहन वाहन से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसमें जो है वो <clears throat> last question रहेगा आज की इस क्लास का। एक सिंबल दिया गया है, रिवर्स की तरफ है, यू टर्न आप इसको बोल सकते हैं, और बीच में एक क्रॉस लगाया गया है, मतलब बिल्कुल क्या आपको नहीं जाना है, तो डायरेक्ट दिख रहा है यू टर्न निषेध है, यानी कि डी जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर रहेगा। I hope आपको जितने भी क्वेश्चन आज यहाँ पे कराए गए हैं वो आपको बिल्कुल टू the point आपको अंडरस्टैंड हुए हैं। ज़्यादा क्लासेस के लिए आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, प्ले स्टोर के ऊपर आप जाइए, Vijaypath government exam preparation app आप डाउनलोड कीजिए, Vijaypath Education लिखेंगे आपको ऐप मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कीजिए। Hrtc का बैच, ऑनलाइन बैच हमने वहाँ पे आपके लिए प्रोवाइड करवाया है। टू हंड्रेड रुपीज़ उसकी टोटल फीस रखी गई है, बिल्कुल मिनिमम सी कॉस्ट है, आपका छः महीने के लिए वैलिड रहेगा। लेकिन जब तक आपका पेपर जो है वो आपके पास है, यानी कि दिसंबर में आपका पेपर होना है, तब तक आप पूरी की पूरी तैयारी जो है उसके साथ कर सकते हैं। डिफरेंट क्लासेस आपको सब्जेक्ट वाइज उसमें देखने को मिलेंगी, साथ में हमारे मॉक टेस्ट पेपर भी उसमें जो है वो हमने डाल दिए हैं, उनको भी आप जो है वो वहाँ से दे सकते हैं। तो आप ऐप को डाउनलोड कीजिए, क्लास अच्छी लगे तो आप एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिए। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं मिलूंगा, तब तक के लिए आप अपने नोट्स बनाइए, मेहनत कीजिए। जय हिंद, जय भारत।